MAGNETIC EFFECT OF ELECTRIC CURRENT. Magnetic effect electric current का वो भी देखो, आपके पास मान लीजिए एक वायर है और वहाँ से करंट फ्लो हो रहा है, तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे कि भाई उस करंट से भी मैग्नेटिक फील्ड अपीयर हो रहा है। वैसे तो आपने मैग्नेट से ही देखा है, पर अब हम क्या कह रहे हैं कि भाई जो इलेक्ट्रिसिटी जहाँ जनरेट हो रही है वहाँ भी मैग्नेटिक फील्ड जो है वो अपीयर होता है। और ये एक रैंडम, अ, जिसको आप कहते हो कि डिस्कवरी थी, जो कि ऑर्स्टेड, अ, जो साइंटिस्ट थे हैंस ऑर्स्टेड, उन्होंने इसको डिस्कवर किया था। ठीक है, जैसे ये क्या हुआ था, यहाँ पे जो सिंपल एक, अ, डायग्राम दिखा रखा है कि भाई यहाँ पे आप फ्लो हो रहा था करंट का और साथ में तब उसके, अ, पास में कंपास रखा गया, तो वहाँ क्या पाया गया कि भाई जो कंपास होता है उसकी नीडल जो है वो डिफ्लेक्ट कर रही है, जो कि मैग्नेट से होती है। जैसे हमारा, अ, अर्थ भी नॉर्थ और साउथ पोल, अ, उसमें है, तो जिसकी क्योंकि अर्थ को भी ऐसे मैग्नेट देखा जाता है तो उसकी वजह से वो डिफ्लेक्ट होती है। तो ऐसे ही किसमें देखा गया कि जहाँ से करंट फ्लो हो रहा था वहाँ पे भी जो कंपास है वो डिफ्लेक्ट हुआ। तो इसका मतलब वहाँ क्या, अ, अपीयर हुआ है बच्चों, वहाँ क्या जनरेट हो गया है, वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है वो जनरेट हो गया है। ठीक है, और जो मैग्नेटिक फील्ड जो होता है उसकी जो यूनिट आप कहते हो वो क्या कहते हो बच्चों, टेस्ला आप बोलते हो, जिसको टी से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, क्या है, टेस्ला। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट जो हमें जो चीज़ें पढ़नी है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, वो जो, अ, आपको बता रखी है भाई स्ट्रेट जो कंडक्टर है उससे कैसे फ्लो होंगी। एक आप नॉर्मल आप मानते हैं कि आपके पास एक मैग्नेट होती है, उसके दो पोल होते हैं, एक को आप क्या बोलते हैं नॉर्थ पोल बोलते हैं और एक को आप क्या बोलते हैं साउथ पोल बोलते हैं। नॉर्थ पोल जो कि अर्थ के नॉर्थ पोल की तरफ अलाइन होता है, साउथ पोल वो होता है जो अर्थ के साउथ पोल की तरफ अलाइन होगा। ठीक है, वैसे उस पर लिखा हुआ थोड़ी मिलता मैग्नेट की भी ये साउथ पोल है ये नॉर्थ पोल है, वो ऐसे नहीं मिलता। आप कंपास के उसमें देखते हैं कि नॉर्थ की तरफ अलाइन हो गया तो मतलब वो नॉर्थ पोल हो गया, साउथ की तरफ अलाइन हो जाएगा तो साउथ पोल हो जाएगा। अब आपको ये पता होना चाहिए कि भाई जो मैग्नेटिक जो फील्ड लाइन है वो कैसे कैसे क्या करती हैं, ट्रेवल करती हैं। ठीक है, अब आपको दो चीज़ें हैं मैग्नेट की। एक तो मैग्नेट जो है, अ, जैसे यहाँ पे लूप आपको दिख रहा है कि, अ, जो नॉर्थ से साउथ की तरफ वो ट्रेवल करती हैं, क्या है, जो नॉर्थ पोल है नॉर्थ से साउथ की तरफ ट्रेवल करेंगे, नॉर्थ से साउथ। ये बाहर की तरफ का मामला है बच्चों, तब आप मैग्नेट के बाहर देख रहे हैं, पर ये कंप्लीट लूप होगा ना, जैसे हमने बोला नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रही हैं, मैग्नेट के अंदर देखो ना क्या होगा, साउथ से नॉर्थ की तरफ ट्रेवल कर रही हैं। इस डायग्राम में भी यही दिख रहा है कि नॉर्थ से निकली हैं और साउथ की तरफ जा रही हैं, पर इसके अंदर क्या हुआ होगा कि ये साउथ से नॉर्थ की तरफ निकली हैं। तो मैग्नेट के बाहर और अंदर जो डायरेक्शन हो जाती है वो क्या हो जाती है बच्चों, डिफरेंट हो जाती है। तो यहाँ पे एक क्या है, कंटिन्यूअस लूप बना है, एक क्लोज लूप यहाँ पे बना है।
और जो लाइन होंगी, जो ये आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिख रही हैं बच्चों, ये कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती, क्योंकि एक तो इसकी पर्टिकुलर क्या है, डायरेक्शन है। डायरेक्शन मतलब कि आप यहाँ पे इस लाइन पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर लेते हैं, जिससे आप उसको क्या पता लगाते हैं, उसका उसकी डायरेक्शन से। यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि बच्चों जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो एक दूसरे को क्रॉस नहीं करती हैं, ठीक है। उससे उस पे मतलब आपसे एक रीजन पूछा जाता है भाई ऐसा क्यों होता है। तो नॉर्मल सी बात है, एक पॉइंट पे, एक ही पॉइंट पे, जैसे मैंने कहा कि भाई यहाँ आप टेंजेंट से डायरेक्शन देखते हो, क्या एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शन एग्जिस्ट कर सकती हैं? एक ही पॉइंट है, यहाँ पे आप टेंजेंट खींच रहे हो एक ही पॉइंट पे, मतलब हम ये कह रहे हैं कि ये एक पॉइंट है, यहाँ पे यही डायरेक्शन होगी, क्या आप ये कह सकते हो कि भाई यहाँ एक ये डायरेक्शन हो गई या एक यहाँ डायरेक्शन ये निकल गई? तो एक पॉइंट पे एक ही डायरेक्शन तो होगी। तो टेंजेंट अगर आप एक यहाँ पे खींचोगे तो इस लाइन का टेंजेंट अलग आएगा, इस लाइन का टेंजेंट अलग आएगा, मतलब ये तो दिखा रही है कि भाई एक ही पॉइंट पे दो अलग अलग डायरेक्शन हो गई, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो कभी भी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो एक दूसरे को क्या नहीं करती हैं बच्चों, वो क्रॉस नहीं करती हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। तो वो क्या होंगी, एक तो क्लोज लूप होगा, एक दूसरे को क्या है क्रॉस नहीं करेंगी, और जो टेंजेंट होता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पे जो आप मार्क करते हैं वो उसका डायरेक्शन वहां पे बताता है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब आप जो स्ट्रेट वायर है, जो स्ट्रेट कंडक्टर जो है, ठीक है, अभी हम यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ किसी को भी आप मान सकते हैं कि भाई ये ये भी एक स्ट्रेट लाइन होगी, एक स्ट्रेट वायर है, तो वहां से हमें क्या देखना है, जैसे ये बना रखा है कि भाई एक आपके पास एक क्या है, स्ट्रेट वायर है, स्ट्रेट लाइन जो आप कंडक्टर जिसको आप बोल रहे हो उसमें से क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं उनके कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनते हैं, जैसे ये दिख रहे हैं ना आपको, ये सर्कल इसके चारों ओर बन जाते हैं। इनका पॉइंट क्या होता है, इनका पॉइंट जो होगा हर एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन का वो कॉमन होता है और वो उस कंडक्टर पे ही लाई करता है जो एक स्ट्रेट कंडक्टर आपने माना है, ठीक है ना। इस स्ट्रेट कंडक्टर पे ही वो पॉइंट जो आप कॉमन पॉइंट कह रहे हो हर एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन का, वो उस कंडक्टर पे ही लाई करेगा, ठीक है। देखो जितना ज्यादा फील्ड लाइन, जैसे हमने कहा भाई कंडक्टर है, जितनी ज्यादा लाइंस बनेंगी और जितनी पास पास लाइन बनेंगी, मतलब उतना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड है वहां पे, और ज्यादा मतलब बहुत दूर दूर लाइंस हैं तो मतलब वीक फील्ड वहां पे होता जा रहा है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। और ये कब ऐसा होगा, जितना ज्यादा आप करंट पास करने वाले हैं, जितना ज्यादा करंट पास होगा उतना ही ज्यादा वहां पे मैग्नेटिक फील्ड अपीयर होना शुरू हो जाता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई है। तो यहाँ पे आपसे ना मैग्नेटिक फील्ड लाइन का डायरेक्शन आपसे पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है बच्चों, मैग्नेटिक फील्ड लाइन की आपसे डायरेक्शंस पूछ ली जाती हैं।
अब ध्यान से देखना कि कैसे कैसे होगा। आप वैसे तो जो आपका जो राइट हैंड थंब रूल यहाँ पे लगता है क्या बताने के लिए, डायरेक्शन बताने के लिए कि इनवर्ड जाएगी, आउटवर्ड जाएगी, या फिर क्लॉकवाइज होगा कि एंटी क्लॉकवाइज होगा वो, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, जैसे ये आपको दिख रहा है कि आपके पास एक स्ट्रेट ये कंडक्टर है और उसका जो करंट है वो कहाँ पे फ्लो हो रहा है, या तो आप ऊपर की तरफ मान लें या तो आप नीचे की तरफ मान लें, दोनों तरफ किसी भी तरफ मान सकते हैं। आपको क्या करना है, जो अंगूठा है आपके, जो राइट हैंड है उसके अंगूठे को किसकी तरफ रखेंगे आप, करंट की तरफ रखेंगे, जिस तरफ भी करंट है। मान लीजिए यहाँ पे ऊपर करंट जा रहा है तो अंगूठा आपका किस तरफ आएगा, अंगूठा आपका ऊपर की तरफ रहेगा। और जो अब अब अपनी मुट्ठी बंद करेंगे, जैसे आपकी खुली हुई है, आपने ऊपर हाथ रखा, राइट हैंड को अपने को निकालिए, ऊपर अंगूठा कीजिए और मुट्ठी को अब क्या करेंगे, क्लोज करेंगे। जैसे ही आप उसको क्या करते हैं, क्लोज करते हैं, तो अंदर की तरफ क्या जाएंगी, आपकी उंगलियां जाएंगी। क्या जाएंगी, अंदर की तरफ उंगलियां जाएंगी, ठीक है। तो वो इनवर्ड हुआ, क्या हुआ, अंदर की तरफ उंगलियां आपकी जा रही हैं, ठीक है, मतलब ऐसे ऐसे जा रही हैं। इसमें क्या होगा, नीचा नीचे कर लीजिए अंगूठा, नीचे आप करेंगे जैसे इसने कर रखा है, तो अब ये घूमती हुई, जैसे इसने खोला होगा तो ये बाहर की तरफ निकली होंगी, क्या है, बाहर की तरफ निकली होंगी। और जैसे ये बाहर की तरफ निकली होंगी मतलब ये गया था इनवर्ड, ये क्या हुआ था, इनवर्ड हुआ था, और ये बाहर की तरफ निकल रही है मतलब आउटवर्ड। ऐसे आपको डायरेक्शन बतानी होती है किस चीज की, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है उसकी, कि भाई इनवर्ड हुआ कि आउटवर्ड हुआ। जैसे आपको ये दिखा कि भाई नीचे की तरफ करंट था तो आप नीचे थंब कर लोगे और अपनी उंगलियां घुमाते हुए लाओगे। तो मान लीजिए आप यहाँ पे ये सर्कल आपने बनाया हुआ है तो घूमती हुई उंगलियां कैसे आ रही हैं, ये बाहर की तरफ आई हैं, ठीक है। अगर ऊपर आपने अंगूठा किया, ऐसे ऊपर की तरफ था, तो अंदर की तरफ, मान लीजिए यहाँ पे हम ये सर्कल बना रहे हैं तो इस ऐसे जा ऐसे जाएंगी अंदर की तरफ, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे तो घूमा ऐसे अंदर, मतलब ऐसे जा रही है एरो। ये क्लॉकवाइज हुआ कि एंटी क्लॉकवाइज हुआ बच्चों, ये एंटी क्लॉकवाइज हो गया। क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज। और ये कौन सी डायरेक्शन हो गई, क्लॉकवाइज, ठीक है ना। बात समझ में आ गई होगी। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी, और ये कैसे भी रख, रखी जा सकती हैं। ये कंडक्टर ऐसे भी रखा जा सकता है कि भाई एक वायर ऐसे रखी हुई है, उसमें करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, तो अपने अंगूठे को कैसे कर लोगे, जहां पे करंट फ्लो हो रहा है इसकी तरफ कर लेना, और फिर कहाँ जाएंगी जो लाइंस है। मान लीजिए यहाँ पे आपने एक लूप बना लिया, ठीक है, अब यहाँ क्या है, हमने थंब ऐसे रखा जहाँ एरो है उसकी तरफ, और फिर क्या है अंदर की तरफ ऐसे लाइन जाएंगी, क्योंकि जिस तरफ हमारी उंगलियां मूव करेंगे ना उसी तरफ जो करंट है, जो अपनी सॉरी मैग्नेटिक फील्ड लाइन है उसकी डायरेक्शन हो जाएगी। मतलब ऐसे लूप बनेगा और इस तरफ हमारा क्या जा रहा है, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन की डायरेक्शन, क्योंकि अंगूठा इस तरफ होगा और हमारी मुट्ठी नीचे बंद होती हुई जाएगी। ठीक है, ये बात समझ में आ गई होगी। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। वो इनवर्ड आउटवर्ड वो ऐसे आपसे पूछता है, या क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, तो ये तो आपको पता लग ही जाता होगा भाई अगर ऐसे जा रही है तो क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज, तो ये चीज़ आपको देखनी आनी चाहिए। ठीक है, अब सर्कुलर लूप में आपसे पूछा जाता है बच्चों मैग्नेटिक फील्ड, अ, ड्यू टू, अ, जो current through a circular loop. मान लीजिए एक सर्कल आप बना लेते हैं, वायर आपकी पहले सीधी थी, अब आपने वो घुमा ली वायर, क्या है आपने उस वायर को क्या कर लिया है, घुमा लिया है। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, एक पॉइंट को हमेशा एक स्ट्रेट कंडक्टर मान लिया जाता है। मान लीजिए आपको इस पॉइंट पे देखना है, ये वाला पॉइंट है, ठीक है, तो इसको क्या मान लिया जाएगा, एक स्ट्रेट लाइन मान लिया जाएगा। यहाँ पे भी आपको राइट जो आपका जो थंब रूल है वही आपको लगाना है कि आपसे अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन की क्या पूछी जाती है, डायरेक्शन पूछी जाती है। मान लीजिए ये सर्कुलर लूप है और यहाँ उन्होंने करंट ऐसे दिखा रखा है आपको, ठीक है, तो आपको यहाँ पता है कि भाई मैंने सिर्फ ये पॉइंट ले लिया, इतना ले लिया, तो यहाँ पे जो करंट है वो ऊपर की तरफ जा रहा है इतने पॉइंट पे, तो आप क्या कर लोगे, अंगूठा ऊपर की तरफ करोगे और लाइन घुमाते हुए, मतलब कि यहाँ अंदर की तरफ इसमें जा रही हैं हमारी लाइंस, मतलब यहाँ इस पॉइंट पे इनवर्ड है, क्या है, इनवर्ड, ठीक है, और बाहर की तरफ आउटवर्ड, मतलब वो बाहर निकल रही हैं, अंदर से जाते हुए बाहर की तरफ फील्ड लाइंस निकलेंगी। ठीक है, बात समझ में आ गई। और एक चीज और आप ध्यान रखेंगे कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल कैसे बताते हैं आप, क्योंकि एक मैग्नेट में नॉर्थ और पोल साउथ दोनों होते हैं, तो वो क्लॉकवाइज वाले को या एंटी क्लॉकवाइज वाले को, क्योंकि यहाँ तो लिखा नहीं हुआ कि नॉर्थ पोल कौन सा और साउथ पोल कौन सा है, तो देखो आप एन ऐसे लिखते हैं, एस ऐसे लिखते हैं, तो एस को ऐसे कर्व करते जाओ, तो ये कैसी होती है, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन होती है, और इसको ऐसे घुमा लो, इसकी लाइन ऐसे जा रही है, ऐसे कौन घूमता, एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो जो भी मतलब कि अगर करंट किसकी तरफ आ रहा है, ये नीचे ऐसे आ रहा है, ये ऐसे, ठीक है, तो ये कौन सा हो गया, ये जो आपको ये वाला हमारी तरफ जो दिखाई देगा, मेरी तरफ जैसे जो आपको अभी दिख रहा होगा, ये आपको, अ, कैसे दिख रहा है, ये क्लॉकवाइज है। क्लॉकवाइज मतलब कि ये साउथ पोल हो जाएगा, पर वही कोई इसके पीछे की तरफ खड़ा होके देखेगा उसको उल्टा दिखाई देगा, उसको क्या दिखाई देगा, उल्टा, तो उसके लिए वो दूसरी साइड क्या हो जाएगी, नॉर्थ पोल हो जाएगी, क्योंकि वहां एंटी क्लॉकवाइज दिखेगी, क्योंकि ये तो क्लॉकवाइज हो गया।
ये क्लॉकवाइज है, पर जो इसके अपोजिट साइड खड़ा हो जाएगा उसको ये नॉर्थ पोल दिखेगा, मतलब ये एंटी क्लॉकवाइज। जहां भी करंट जैसे क्लॉकवाइज हो जाएगा, आपसे इनवर्ड आउटवर्ड पूछा जा सकता है, आपसे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज पूछा जा सकता है। और नॉर्थ साउथ भी मैंने बता दिया है कि आपको कैसे बताना है। साउथ जो होगा वो क्लॉकवाइज होता है, नॉर्थ जो होगा वो एंटी क्लॉकवाइज होता है। आपको सारी बात पोल भी बता सकते हैं और आप सारी चीजें बता सकते हैं, ठीक है। और सेम आपका सर्कुलर लूप में भी बच्चों, जो सर्कुलर लूप जो होता है, अब जैसे यहाँ करंट जा रहा है, यहाँ करंट जा रहा है, तो इसको पॉइंट मान लीजिए। अब जैसे यहाँ से करंट गया तो इसको ऐसे लाइन मानते हुए भाई यहाँ करंट गया तो अपने अंगूठे को इस करंट की तरफ कर लीजिए, यहाँ पे आपका अंगूठा रहेगा, फिर उंगलियों को मोड़ते हुए लाइए, राइट हैंड का ही करना है, तो उंगलियां आपकी ऐसे बाहर निकलती हुई ऐसे आएंगी ऊपर की तरफ से, ठीक है। मतलब कि यहाँ से मूव करती हुई और यहाँ अंदर घुस जाएंगी ऐसे, ठीक है ना। तो ऐसे आपको बताना है कि ये आ, अंदर गई हैं या फिर बाहर गई हैं, कि क्लॉकवाइज गई हैं कि एंटी क्लॉकवाइज मूव हुई हैं, तो ये आपको पता करना आना चाहिए। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज तो आप देख ही सकते हो। और यहाँ पे भी क्योंकि एक पॉइंट ही तो मैंने माना है कि यहाँ पे अगर एक पॉइंट हो जाएगा तो यहाँ भी, भी सर्कल ही बनेंगे, कॉन्सेंट्रिक सर्कल ही यहाँ पे फॉर्म होते हैं। तो सर्कुलर लूप में भी आपको देखना आ गया। और जो आपका आ, क्या है, आ, क्या बोलते हैं उसको, स्ट्रेट लाइन जो कंडक्टर होता है बच्चों, वहां पे भी आपको चेक करना आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे जितने ज्यादा मतलब आप क्या करेंगे कि जितने छोटा मतलब जो रेडियस होगा, कहाँ गया पेन, हाँ, जितना छोटा मतलब रेडियस होगा सर्कल का उतना ज्यादा मतलब मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। और जितना बड़ा ऐसे यूं बनेगा तो मतलब वहां पे मैग्नेटिक फील्ड जो है वो वीक है। और जितने ज्यादा लूप बन रहे हैं, ठीक है, मतलब उतना ज्यादा वहां से करंट फ्लो हो रहा होगा, उतना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड है वहां पे, ठीक है ना। बात समझ में आ गई। और जो मैग्नेटिक फील्ड होता है, अभी अभी बताया कि जो डिस्टेंस ऑफ द लूप है उसके इन्वर्सली होता है कि भाई बहुत ज्यादा डिस्टेंस पे बन रहे हैं लूप, ठीक है, तो वो भी क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड उसके इन्वर्स होता है, ठीक है ना। बात समझ में आ गई होगी। कई बार रिप्रेजेंटेशन कैसे दे देते हैं वो भी देख लो बच्चों एक बारी। जैसे कई बार ऐसे लिखा हुआ मिल जाता है, तो ये इसका मतलब है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है, एक तो वो यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म मतलब बिल्कुल ऐसे पैरेलल जो चीज़ चलती है ना वो यूनिफॉर्म कहलाती है, और ये भी बिल्कुल बराबर डिस्टेंस पे मैंने लिखा है तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लाइन की रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है ना। और अगर क्रॉस लगाए गए हैं तो इनवर्ड है मैग्नेटिक फील्ड, अंदर की तरफ जा रहा है। अगर मैंने डॉट लगा दी है ऐसे तो ये आउटवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है, बाहर की तरफ आ रहा है। तो ये आपको पता होना चाहिए। चाहे मैं ऐसे लाइन खींच दूं, चाहे मैं ऊपर की तरफ ऐसे लाइनें खींच दूं, तो ये भी अगर सेम डिस्टेंस पे होता है तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक रीजन कहलाएगा, ठीक है।
बोलो, बात समझ में आ गई कि नहीं? फिर हम बात करेंगे सोलेनॉइड की। ये आपको ये दिख रहा है ना सोलेनॉइड, तो यहाँ पे अगर आप सोलेनॉइड की बात करते हैं तो ये यहाँ पे जो इंसुलेटेड जो कॉपर वायर होती हैं, क्या होती हैं, इंसुलेटेड जो कॉपर वायर्स होती हैं, उनका ये क्या होता है, लूप होता है। ये मतलब लगातार जो आपको ऐसे ऐसे इंसुलेटेड कॉपर वायर है उनके लूप मिलेंगे। वैसे मैंने बहुत खराब लूप बनाया है ना, बहुत खराब। तो वो जो पूरा लूप बनता है, ठीक है, उस सोलेनॉइड के क्वेश्चन यहाँ से क्या बनता है कि जो सोलेनॉइड होता है इसके अंदर जो होता है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपको यहाँ पे दिखाई देती हैं। क्या है, यहाँ पे यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमें दिखाई पड़ती हैं। ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, ठीक है। अभी जो मैंने ऐसे स्ट्रेट लाइन बनाई थी ना ऐसे ऐसे, तो वो यूनिफॉर्म देखो आपको दिख रही होंगी। अगर मैं ये जूम कर दूं तो देखो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन जो हो जाती है, तो सोलेनॉइड के अंदर बिल्कुल straight line uniform magnetic field होगा। और अभी अभी मैंने बताया था कि जहां से भी आपको जो कैसा दिखाई देगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन दिखाई देगी, वहां साउथ पोल बन जाता है, और जहां पे एंटी क्लॉकवाइज आपको दिखाई देगा वो नॉर्थ पोल होगा। अगर एक साइड साउथ पोल दिख गई तो दूसरे अपने आप नॉर्थ पोल होगी, अगर नॉर्थ पोल दिख गई तो दूसरी साइड अपने आप क्या हो जाएगी, साउथ पोल हो जाएगी। ठीक है, समझ में आ गई। अब यहाँ पे भी अगर आप थोड़े ही डिस्टेंस में बहुत ज़्यादा क्या कर लेते हैं, ऐसे लूप बना लेते हैं कम डिस्टेंस में, ये नहीं कि भाई इतना डिस्टेंस है और तब आपने चार लूप बनाए, नहीं, इतने ही डिस्टेंस में, एक छोटे से डिस्टेंस में चार लूप बना लिए। जितना ज़्यादा लूप बनाओगे उतना ज़्यादा वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड अपीयर होता है, उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पे आएगा। ठीक है, मतलब जितने नंबर्स ऑफ टर्न होंगे पर लेंथ में, पर एरिया में, उतना ज़्यादा वहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड वहाँ से अपीयर हो जाता है। ठीक है ना, यहीं से ही इलेक्ट्रोमैग्नेट बनती है बच्चों। मान लीजिए ये करंट तो यहाँ पे फ्लो होगा ही, ठीक है, यहाँ पे आपने एक आयरन नेल रख दी, आयरन रख दिया यहाँ पे, ठीक है, तब आप यहाँ से करंट पास करते हैं तो जो अंदर आपने लोहा रखा है ना उसके कोर में, इस डिस्टेंस में, ये जो स्पेस है यहाँ पे, तो वो भी एज अ मैग्नेट के जैसे बिहेव करना शुरू कर देता है, जिसको आप इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। पर ये बंद कर दोगे, बाहर निकाल दोगे तो वो वापस से सिर्फ आयरन ही होगा। पर अगर आप इसके अंदर इसको रखे हुए हैं, ये क्या है, इसके अंदर आप इसको रखे हुए हैं, तो वो भी एक किस्म से वो क्या होता है, वो उसको आप इलेक्ट्रोमैग्नेट बोलते हैं। ठीक है, बोलो। फिर आपको एक टॉपिक और पढ़ना है बच्चों अभी, एक मिनट हम थोड़ा आगे चलते हैं। हाँ, आपको फोर्स का आप पता लगाना है, ठीक है, force on a current, कैरिंग कि आपने एक सिंपल सी बात है कि एक मैग्नेटिक फील्ड में एक आपने यहाँ पे मान लीजिए मैं यहाँ पे एक नॉर्मल में बना रही हूँ कि आप ये मैग्नेटिक फील्ड है और यहाँ पे एक करंट कैरिंग कंडक्टर यहाँ पे रख दिया इसके बीच में, ठीक है। यहाँ पे एक करंट कैरिंग कैरिंग एक कंडक्टर रख दिया, तो इस पे धक्का किस तरफ लगेगा? मान लीजिए करंट मैंने बता दिया भैया ऊपर की तरफ है, ऊपर की तरफ करंट जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है। अब ये बताइए कि ये जो कंडक्टर है इसके ऊपर धक्का कहाँ लगेगा, फोर्स कहाँ लगेगी? ये आपका मतलब ये क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं, वो आपको लिख के दे देगा सारी चीजें। इसका मतलब फील्ड क्या है, अंदर की तरफ है, ठीक है। तो अब हम बच्चों डायरेक्शन के क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। अब कैसे आपको बताना है, जैसे हमने ये बना लिया भाई ये मैग्नेटिक फील्ड गया अंदर की तरफ, ठीक है, और यहाँ पे आपने कंडक्टर रख दिया जिसपे करंट जो है वो ऐसे ऊपर की तरफ जा रहा है। यहाँ पे कौन सा रूल लगता है, वैसे तो लेफ्ट हैंड जो होता है वो यहाँ पे लगता है, लेफ्ट हैंड रूल। अब यहाँ पे मुझे एक डायग्राम चाहिए होगा, हाँ जैसे ये रहा, लेफ्ट हैंड रूल आपको लेना है, लेफ्ट हैंड उठाइएगा अपना, नहीं तो सब गलत हो जाएगा। अंगूठा यहाँ पे फोर्स को दिखाएगा बच्चों, अंगूठा यहाँ फोर्स को दिखाएगा। ये जो आपकी फिंगर होगी अंगूठे के बाद, ये आप और परपेंडिकुलर होनी चाहिए तीनों आपस में, क्या होनी चाहिए, परपेंडिकुलर होनी चाहिए। ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन दिखाएगा और ये जो मिडल फिंगर हो जाएगी ये करंट की डायरेक्शन को दिखाएगी, आपस में 90 का एंगल बनाते हुए। बना लिया सबने, ठीक है। अब देखो तो अब लगाओ इसके ऊपर, कहाँ बनाया था मैंने, ये रहा। जो क्या है, फील्ड जो है मैग्नेटिक फील्ड है वो अंदर की तरफ है, ठीक है। अपना लेफ्ट हैंड उठाइए, कर लिया होगा आपने। तो आप ये देखो मैग्नेटिक फील्ड जो लाइन हो गई, मतलब आप क्या करेंगे, जो आपकी अंगूठे के बाद वाली जो उंगली है उसको मैग्नेटिक फील्ड की तरफ कर लीजिए, करंट ऊपर की तरफ है, आपकी जो तीसरी उंगली है, मतलब पहले अंगूठा, दूसरी वाली उंगली, तीसरी वाली उंगली, वो ऊपर की तरफ आप करो। अब अंगूठा आपका किस तरफ पॉइंट कर रहा है वो देखो, किसकी तरफ कर रहा है, यहाँ फोर्स, ये फोर्स इस तरफ आ जाएगी बाहर की तरफ, ठीक है। कुछ समझ में आया है? या आप इसका इसका आसान तरीका और बता देते हैं बच्चों। ये राइट हैंड पाम रूल इसको बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं, राइट हैंड पाम रूल आप इसको बोलते हैं। अपना अंगूठा उठाइए, ठीक है, अंगूठा नहीं, राइट वाला हैंड उठाइए और उसको जैसे कांग्रेस पार्टी करती है वैसे कर लीजिए, ठीक है। और अंगूठे को आ, मतलब सीधा आप निकाल लेंगे किस तरीके से, ये अंगूठा इस तरफ कर लेंगे और उंगलियां ऐसे कर लेंगे, ठीक है, ये ऐसे कुछ करना है, समझ गए। जो आप उंगलियां हैं बच्चों, जो आपकी उंगलियां होंगी राइट हैंड वाली जो उंगलियां होंगी ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन बताएंगी, ये फील्ड को बताएंगी। जो ये अंगूठा है ये आई करंट को बताएगा, और जो ये आपकी हथेली जो हो जाएगी, जो हथेली हो जाएगी वो फोर्स को बताएगी। अब उसको यहाँ लगाते हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइन की तरफ तो उंगलियां कर लीजिए, ठीक है, और ऐसे ही हाथ रखना है एग्जैक्टली ऐसे ही, तो उंगलियां फोर्स की तरफ आपने कर ली हो, मतलब फोर्स कह रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड की तरफ कर लीजिए। करंट कहाँ पे है, ऊपर की तरफ, तो अंगूठा कर लीजिए ऊपर और उंगलियों को वहीं रखिएगा अंदर की तरफ, ठीक है। और अब क्या है, आपने अंगूठा कर लिया ऊपर की तरफ, आपकी हथेली किस तरफ पॉइंट कर रही है, इसी तरफ कर रही है ना, कहाँ गया ये, इसी तरफ, ठीक है। उंगली आपकी कहाँ चली गई, आपने ऐसे रखी, और अंगूठा आपका कैसे, ये कुछ मतलब इस तरफ तो उंगलियां हुई, अंगूठा ऊपर की तरफ, तो अपनी हथेली इसी तरफ पॉइंट कर रही है, तो आप ऐसे भी देख के बता सकते हैं, ठीक है ना।